Hey guys, welcome to Vedemy. स्वागत है आपका Vedemy के यूट्यूब चैनल पे। तो जैसा कि आपको सबको पता ही होगा कि लाइक कोई भी नोटिफिकेशन आने के बाद स्पेकुलेशंस या रूमर का मार्केट बहुत गर्म हो जाता है, नए नए रूमर चलने लगते हैं, लोग अपने से स्पेकुलेशन निकालने लगते हैं, नए नए रूमर्स फैलाने लगते हैं। वैसा ही कल हुआ है जब यूजीसी ने अपना नया नोटिफिकेशन रिलीज किया है उसके बाद से। तो नोटिफिकेशन क्या था? नोटिफिकेशन ये था कि लाइक जो डिफरेंट यूनिवर्सिटीज़ होती हैं खुद का अपना पीएचडी एंट्रेंस एग्जाम कराती हैं, रिसर्च एंट्रेंस टेस्ट कराती हैं, फिर उसके थ्रू PhD Admission लेते हैं। तो उसकी जगह यूजीसी ने बोला कि आप पीएचडी रिटर्न टेस्ट या एंट्रेंस टेस्ट मत कराइए, उसकी जगह पे NET Score को यूज करके आप रिटर्न इंटरव्यू करिए, रिटर्न टेस्ट मत कराइए। तो इससे फ़ायदा क्या होगा कि बच्चे जो लाइक कि यूजीसी नेट देने के बाद भी या CSIR NET देने के बाद भी उनको डिफरेंट डिफरेंट यूनिवर्सिटीज़ के एंट्रेंस टेस्ट देने पड़ते थे, डिफरेंट डिफरेंट यूनिवर्सिटी के रिसर्च एंट्रेंस टेस्ट देने पड़ते थे। सो उसको हटा के यूजीसी ने यूनिवर्सिटीज़ को बोला कि आप मत कराइए एंट्रेंस टेस्ट, उसकी जगह NET Score को यूज कर लीजिए। अब इसमें स्पेकुलेशंस क्या निकले? सबसे पहला एक स्पेकुलेशन है, क्या ये रूल CSIR के लिए भी वैलिड है कि नहीं। अगर आप इस फॉर्म को ध्यान से देखें तो इस फॉर्म में, और ये जो ट्विटर के थ्रू भी उन्होंने रिलीज किया है, ट्विटर के थ्रू या जो, जो फॉर्म सॉरी जो लेटर रिलीज किया है उसमें कहीं भी CSIR मेंशन नहीं है। सो आपको पता ही होगा कि लाइक जो साइंस के एग्जामिनेशंस होते हैं, life science, physical science, chemical science, earth science, उनका JRF examination CSIR UGC combined कराती है, और बाकी एग्जाम, बाकी स्ट्रीम्स आर्ट्स कॉमर्स जो रह जाते हैं उनका यूजीसी अलग से कराती है। तो इसमें कहीं भी CSIR मेंशन नहीं किया गया है। तो इसका मतलब ये हम कैसे मान लें कि ये CSIR के लिए वैलिड है कि नहीं? तो इसके लिए हमें CSIR का ऑफिशियल नोटिफिकेशन या ऑफिशियल वाउचर आने के बाद ही चीज़ें क्लियर होंगी। अभी से हम स्पेकुलेशन पे बिलीव मत नहीं कर सकते कि ये रूल CSIR के लिए भी वैलिड है कि नहीं। सो, मेरा यही मानना है कि हमें CSIR के लिए वेट करना चाहिए, उसके बाद ही हम ये डिसाइड कर पाएंगे ये रूल्स CSIR में भी वैलिड है कि नहीं। अभी कुछ बच्चे डीबीटी वगैरह के लिए पूछ रहे थे, तो मैं यही बोलूँगा कि वो अगर ये चीज़ें वो भी इम्प्लीमेंट करेंगे तो अपना नोटिफिकेशन रिलीज करेंगे। सो वेट करिए उनका नोटिफिकेशन रिलीज कर, करने के लिए, वेट करिए उनका वाउचर रिलीज करने के लिए, उसके बाद हम डिसाइड कर सकते हैं कि ये रूल उसके लिए भी वैलिड है कि नहीं। अब दूसरा स्पेकुलेशन है कि क्या इसके बाद आने के बाद सच में रिटर्न टेस्ट खत्म हो जाएंगे कि नहीं। अब गौर फरमाइए कि यहाँ पे लिखा है कैन बी यूज्ड, लेटर में भी कैन बी यूज्ड लिखा है, कहीं भी शुड यूज जैसे वर्ड्स यूज नहीं किए गए। अब जिसको पता होगा कैन का मतलब होता है आप यूज कर सकते हैं। अभी भी यूनिवर्सिटीज पे छोड़ा गया है, उनका डिसीजन होगा कि क्या वो कैन कि आपको नेट का स्कोर यूज करना है रिटर्न एंट्रेंस टेस्ट के लिए कि नहीं, ये आपके ऊपर डिसीजन है। अब कई सारी यूनिवर्सिटीज जो ऑटोनोमस होती हैं, जैसे बीएचयू हो गया, जेएनयू हो गया, सब यूनिवर्सिटीज ऑटोनोमस हैं, आईआईटीज हो गई, यूजीसी के रूल मतलब इनको फॉलो करना है कि नहीं करना है ये अपने आप डिसाइड कर सकते हैं। तो ये अभी भी कैन बी यूज लिखा है कि रिटन टेस्ट कराएंगे कि नहीं, ये उन पर छोड़ा गया है। अब दूसरी बात, कहीं भी एप्लीकेशन फॉर्म्स के फीस की बात नहीं की गई है। अगर मान लीजिए वो रिटन टेस्ट कराते भी नहीं है, ठीक है, लेकिन जब पीएचडी के लिए रजिस्ट्रेशन कराएंगे, इंटरव्यू के लिए रजिस्ट्रेशन कराएंगे, उसमें तो वो अपना एप्लीकेशन फीस, रजिस्ट्रेशन फीस तो लेंगे ही लेंगे। बच्चों की सबसे प्रॉब्लम, सबसे बड़ी प्रॉब्लम रिटन टेस्ट तो थी, सबसे बड़ी प्रॉब्लम एप्लीकेशन फीस भी थी कि लाइक वो नेट का फॉर्म फिल कर लिए, उसमें एप्लीकेशन फीस दी। अब डिफरेंट यूनिवर्सिटीज़ के डिफरेंट आईआईटीज़ के फॉर्म फिल करते हैं, वहाँ भी उनको रजिस्ट्रेशन फीस देनी पड़ती है, और इस पर उन्होंने कोई बात नहीं की कि एप्लीकेशन फीस लेंगे कि नहीं लेंगे। अब वो यूनिवर्सिटीज़ की मर्जी है, वो रिटन टेस्ट कराएं लेकिन ना कराएं, लेकिन जब इंटरव्यू लेंगे तो रजिस्ट्रेशन, पीएचडी के लिए रजिस्ट्रेशन स्टार्ट करेंगे तो एप्लीकेशन फीस लेंगे ही लेंगे। उसमें कोई भी ऐसा रूल मेंशन नहीं किया गया है कि आपको लाइक एप्लीकेशन फीस लेना है कि नहीं लेना है। सो, दो स्पेकुलेशंस के बारे में मैंने क्लियर कर दिया कि सी एस, ये रूल CSIR पे वैलिड होगा कि नहीं, वो CSIR का वाउचर आने दीजिए, तब उसके बाद क्लियर करिएगा। और दूसरा स्पेकुलेशन कैन बी यूज्ड, आप टर्म देख सकते हैं, अब यूनिवर्सिटी पे डिपेंड करता है वो रिटन टेस्ट कराएंगे कि नहीं, वो रिटन टेस्ट कराएंगे भी नहीं, कराएं या ना कराएं, लेकिन उसके बाद भी वो पीएचडी रजिस्ट्रेशन के लिए एप्लीकेशन फॉर्म्स फीस तो लेंगे लेंगे लेंगे। उन यूजीसी को, मेरा मानना है यूजीसी को उस पर एक्शन लेना चाहिए कि एप्लीकेशन फीस के बारे में उन्हें एक्शन लेना चाहिए। चलिए मैं लेटर अब पढ़ लेते हैं। तो लेटर पे जाएंगे आप। सो लेटर में आप आगे पढ़ सकते हैं कि लाइक उन्होंने जो, जो मैंने बातें कर दी वो वही बातें यहाँ पे लिखी गई है। और फिर से देखिएगा यहाँ पे कैन बी यूज लिखा हुआ है, आप देख सकते हैं can be use should be use नहीं है। ये यूनिवर्सिटी पे डिपेंड करता है कि वो NET Score को यूज़ करेंगे रिटन टेस्ट के, के लिए कि नहीं, वो उन, उनके ऊपर डिपेंड करता है। और बात यहाँ एप्लीकेशन फॉर्म्स की फीस के बारे में की नहीं गई है कि वो एप्लीकेशन फीस चार्ज कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं, तो इस पर एक रूल आना चाहिए। अब बात कर लेते हैं कि जो उन्होंने तीन कैटेगरी निकाली थी कि नेट का एग्जामिनेशन देने के बाद बेसिस ऑफ जो, जो परसेंटाइल स्कोर आता है यूजीसी नेट या नेट के एग्जामिनेशन के बाद, तो उस परसेंटाइल के स्कोर के बेसिस पे तीन कैटेगरी आप निकाल सकते हैं। जैसा कि आपको पता है CSIR NET में दो कैटेगरी आती है, एक जेआरएफ कैटेगरी आती है, एक एलएस कैटेगरी आती है। यहाँ पे उन्होंने मेंशन किया कि तीन कैटेगरी आप निकाल सकते हैं। पहली कैटेगरी है, इसमें जो पहली कैटेगरी में स्टूडेंट्स आएंगे इनमें, इनमें स्टूडेंट्स जेआरएफ के लिए भी एलिजिबल होंगे, असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए भी एलिजिबल होंगे और PhD Admission के लिए भी एलिजिबल होंगे। मीन्स कैटेगरी वन स्टूडेंट्स को फेलोशिप मिलेगी, जो जेआरएफ फेलोशिप होगी वो मिलेगी। अब कैटेगरी टू स्टूडेंट्स, इसमें जो कैटेगरी टू में स्टूडेंट्स आएंगे वो जेआरएफ के लिए एलिजिबल नहीं है, सिर्फ असिस्टेंट प्रोफेसर और PhD Admission के लिए एलिजिबल हैं, इसमें कोई भी जेआरएफ फेलोशिप नहीं मिलेगी, ठीक है। और जो कैटेगरी थ्री स्टूडेंट्स आएंगे इसमें वो तो ना जेआरएफ के लिए एलिजिबल होंगे ना असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए एलिजिबल होंगे, वो सिर्फ PhD Admission ले सकते हैं डिफरेंट डिफरेंट यूनिवर्सिटीज में। So based upon the percentile score जो आप नेट में पाए होंगे उसके बेसिस पे तीन कैटेगरी बनाई गई है स्टूडेंट्स की। पहली कैटेगरी जो है जेआरएफ के लिए एलिजिबल है, असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए भी एलिजिबल है, PhD admission के लिए भी एलिजिबल है। कैटेगरी 2 स्टूडेंट्स जेआरएफ के एलिजिबल नहीं है, सिर्फ वो असिस्टेंट प्रोफेसर और PhD admission के लिए एलिजिबल है। कैटेगरी 3 के स्टूडेंट्स वो तो ना जेआरएफ के लिए एलिजिबल है, ना ही असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए एलिजिबल है और ना ही PhD admission के लिए एलिजिबल है। बात कर लेते हैं कि कैसे एडमिशन होगा। सो, इसमें देख सकते हैं आप, जो जेआरएफ क्वालिफाइड स्टूडेंट्स होंगे, जो कैटेगरी 1 के स्टूडेंट्स होंगे, डायरेक्टली इंटरव्यू के थ्रू उनका एडमिशन होगा। अब जो कैटेगरी 2 और 3 के स्टूडेंट्स होंगे तो उनके लिए बोला गया है कि 70% आपको नेट का स्कोर का यूज कर सकते हैं, प्लस 30% जो इंटरव्यू होगा उसका यूज करके आप मेरिट लिस्ट बना सकते हैं, ठीक है। और जो कैटेगरी 1 और कैटेगरी 2 के स्टूडेंट्स होंगे उनका स्कोर सिर्फ और सिर्फ 1 ईयर के वैलिड होगा PhD admission के लिए। और जो इंफॉर्मेशन ब्यूरो जो होगा आप यहाँ से देख सकते हैं, ठीक है। सो ये सिंपल सी बात रही, कैटेगरी 1 के स्टूडेंट सिर्फ जेआरएफ असिस्टेंट सबके लिए एलिजिबल होंगे, कैटेगरी 2 के स्टूडेंट जेआरएफ के लिए एलिजिबल नहीं होंगे, सिर्फ लाइक एलएस जो होता है असिस्टेंट प्रोफेसर और PhD admission के लिए वैलिड होंगे। और जो कैटेगरी 3 के स्टूडेंट्स होंगे उनको ना तो जेआरएफ मिलेगा ना एलएस मिलेगा, वो सिर्फ PhD admission के लिए एलिजिबल होंगे। और उसके बाद जो कैटेगरी 2 और 3 के स्कोर होगा वो सिर्फ 1 ईयर के वैलिड होगा, ठीक है। तो मैंने इन्फॉर्मेशन काफ़ी दे दी और दोनों स्पेकुलेशन के बारे में बात कर दिया कि CSIR का क्या होगा, तो वेट करिए CSIR का वाउचर आने के लिए। और ये रूल में कैन बी यूज्ड है, तो मतलब ये यूनिवर्सिटीज पे डिपेंड करता है वो रिटर्न टेस्ट कराएं या फिर नेट के थ्रू लें, बाकी एप्लीकेशन फॉर्म फीस तो चार्ज करेंगे ही करेंगे। सो, इसके बाद भी आपको कोई डाउट वगैरह है तो न कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा, हम उसको जरूर सॉल्व कर देंगे। थैंक यू, बाय बाय, जय हिंद।